Hello good morning to all class seventh A B के बच्चे जो हिंदी पढ़ते हैं। हम आपको पढ़ा रहे थे पार्ट ग्यारह ईदगाह। मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा लिखी इस कहानी में लेखक ने ईदगाह के बारे में बहुत ही सुंदर वर्णन किया है। आ, पेज नंबर 85 के बाद आज हम आपको पढ़ाएँगे पेज नंबर 86 जो हमने यहाँ से शुरू करना है इधर देखिए। और पढ़ने से और पढ़ाने से पहले आप लोग अपना होमवर्क करते रहिए, घर पर रहिए और सुरक्षित रहिए और अच्छी तरह से अपने टी वन एग्ज़ाम की तैयारी करते रहिए। चलिए शुरू करते हैं। कभी आसमान पर जाते हुए मालूम होंगे, कभी ज़बी ज़मीन पर गिरते हुए। मेले में देखा होगा आपने ईदगाह में वो मुख्तलिफ़ किस्म के विभिन्न प्रकार के खेल खिलौने, चरखी, झूले वगैरह। ये चरखी है, चरखी वाला बोलता है लकड़ी के हाथी घोड़े, ऊँट छड़ी से लटके हुए हैं। एक पैसा देकर बैठ जाओ और पच्चीस चक्करों का मज़ा लो। महमूद और मोहसिन, नूरे और सम्मी इन घोड़ों और ऊँटों पर बैठते हैं। हामिद दूर खड़ा हुआ देख रहा है। तीन ही पैसे तो उसके पास हैं। उसके पास सिर्फ़ तीन ही पैसे हैं। अब उस तीन पैसे में वो खिलौने खरीदे, खाने पीने की चीज़ें ले, घर के लिए सामान ले, क्या ले, क्या नहीं ले। अपने कोष का तिहाई जरा सा चक्कर खाने के लिए नहीं दे सकता है। लेखक कह रहा है कि अपना कोष जो उसके पास खजाना है, एक तिहाई, यानी कि तीन पैसे, उसमें से जरा भी खर्च करना वो नहीं चाहता है। सब चरखियों से उतरते हैं, झूलों से उतरते हैं। अब खिलौने की बारी आती है। वो बच्चे कह रहे हैं कि अब खिलौने लेंगे। इधर दुकानों की कतारें लाइन से एक के बाद एक के बाद एक लाइन लगी हुई दुकानों की तरह तरह के खिलौने सजे हुए हैं दुकानों में। सिपाही, गुजरिया, राजा, वकील, भिश्ती, धोबिन और साधु, न जाने और क्या क्या वाह, कितने सुंदर खिलौने हैं। महमूद एक खिलौना खरीदता है, सिपाही, खाकी वर्दी और लाल पगड़ी वाला। कंधे पर बंदूक रखे हुए मोहसिन को भिश्ती पसंद आ गई। ठीक है, उसकी कबर झुकी हुई है, ऊपर मश्क रखे हुए है, वो बहुत ही प्रसन्न है, बहुत ही खुश है। बस मश्क से पानी उड़ेलना ही चाहता है। ऐसा लग रहा है कि जैसे कि मश्क का वो मुँह जो उसका ढक्कन है, डॉट वो खोलकर पानी ही उड़ेलना गिराना चाहता है। नूरे को वकील से प्रेम है, उसने वकील बना हुआ एक खिलौना लिया। <clears throat> काला चोगा पहने, नीचे सफ़ेद अचकन और अचकन के सामने जेब में घड़ी और सुनहरी जंजीर, एक हाथ में कानून का पोथा, यानी कानून की किताब लिए हुए। ये सब के सब दो दो पैसे के खिलौने हैं। हामिद के पास कुल तीन पैसे हैं और वो इतने महँगे खिलौने कैसे ले सकता है? वो सोच रहा है कि मेरे पास तो तीन ही पैसे हैं, मैं इनसे खिलौने लूँ, खाने पीने की चीज़ें लूँ, क्या खरीदूं, क्या नहीं। सोच रहा है कि खिलौना कहीं हाथ से छूट पड़े तो चूर चूर हो जाएगा।
और अगर उस पर पानी पड़ जाए, पानी में गिर जाए तो उसका सारा जो उस पर रंग किया हुआ है वो सारा रंग धुल जाएगा। ऐसे खिलौने लेकर वो क्या करेगा? ये सारे किस काम के हैं? ये बेकार की चीज़ें हैं। हामिद खिलौनों की निंदा करता है, उन तमाम खिलौनों की वो बुराई करता है। <clears throat> मिट्टी के ही तो है, वो सोच रहा है कि ये तमाम चीज़ें मिट्टी से बने हुए हैं। गिरे तो चकनाचूर हो जाए, लेकिन लल, ललचाई हुई आँखों से खिलौनों को देख रहा है और वो चाहता है कि ज़रा देर के लिए उनके खिलौने अपने हाथ में ले लूँ, ठीक है, और ललचाता भरी नज़रों से वो देखता रह जाता है। खिलौनों के बाद अब आती मिठाइयों की बारी। मिठाइयों की दुकानों में विभिन्न प्रकार की मिठाइयाँ रखी हुई है, सजाकर बहुत ही सुंदर तरीके से एक के बाद एक नजर आ रही है। <clears throat> किसी ने गुलाब जामुन, किसी ने सोहन हलवा लेकर बच्चे जो हैं बड़े मज़े से खा रहे हैं। हामिद उनकी बिरादरी से पृथक है, हामिद उनकी बिरादरी से बिल्कुल अलग है। उस बदकिस्मत के पास, उस अभागे के पास सिर्फ तीन पैसे हैं। लेखक कहता है कि वो क्यों कुछ लेकर नहीं खाता है, ठीक है, ललचाई आँखों से सबकी ओर देखता रहता है। मोहसिन कहता है, हामिद रेवड़ी ले जा, कितनी खुशबूदार है। हामिद को संदेह हुआ, थोड़ा सा शक हुआ, उसे डाउट हुआ, ये केवल क्रूर विनोद है, एक मुझे छेड़ने की एक हँसी मजाक है। मोहसिन इतना उदार, इतना अच्छा नहीं है, लेकिन ये जानकर भी वो मोहसिन के पास चला जाता है। मोहसिन दोने से अपनी उस थैले में से एक रेवड़ी निकालकर हामिद की ओर बढ़ाता है। हामिद हाथ फैलाता है और मोहसिन झट से उस रेवड़ी को अपने मुँह में रख लेता है, यानी कि उसका बेवकूफ बना देता है। महमूद, नूरे और सम्मी सब खूब मिलकर तालियाँ बजाने लगते हैं और जोर जोर से हंसने लगते हैं। ये देखकर हामिद खिसिया जाता है, उसे आ, वो गुस्से में रह जाता है। तो हमने यहाँ तक पढ़ाया था आपको। इसके बाद जो हमारा भाग तीन है वो हम आपको कल पढ़ाएँगे। तब तक आप इन्हें पढ़ते रहिए, समझते रहिए, ठीक है, और अपना काम अच्छी तरह से करते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।